नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको हरे मूंग और चावल से बना एक बहुत ही अनोखा नाश्ता बना के दिखाने वाली हूँ। तो यकीन मानिए, आपने हरे मूंग और चावल से बना ऐसा स्वादिष्ट अनोखा नाश्ता कभी नहीं बनाया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप चावल लिए हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप हरे मूंग डालने हैं। फिर हमें इसमें दो कप पानी डालना है और इन्हें हमें अच्छी तरह से धो लेना है और इसमें से हमें सारा पानी निकाल देना है। तो यहाँ मैंने चावल और मूंग में से सारा पानी निकाल दिया है। फिर हमें इसमें फिर से दो कप पानी डालना है और इन्हें हमें 20 मिनट तक के लिए भिगो के रखना है। तो अभी 20 मिनट हो चुके हैं और ये चावल और मूंग अच्छी तरह से भीग चुके हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें एक मिक्सर के बर्तन में डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्ची डालनी है। फिर हमें इसमें आठ लहसुन के कलियाँ डालनी है और इसमें हमें एक कप पानी डालना है और इसका हमें एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। तो यहाँ मैंने मूंग और चावल का एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है। फिर हमें इस पेस्ट को एक बाउल में निकालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच चीनी डालनी है और इन्हें हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इस बैटर को हमें 10 मिनट तक के लिए ऐसे ही रहने देना है। फिर उसके बाद अभी हमें स्टीम करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है और उसमें मैंने एक प्लेट रख दी है। तो हमें इस प्लेट को अच्छी तरह से तेल लगा लेना है। फिर हमें इस बैटर के इसके ऊपर छोटे छोटे ऐसे थालीपीठ डालने हैं। तो आप इसे छोटे भी डाल सकते हो, नहीं तो आप इसे बड़े भी इसके थालीपीठ डाल सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इसे 10 मिनट तक के लिए स्टीम कर लेना है। तो अभी 10 मिनट हो चुके हैं और ये अभी छोटे छोटे थालीपीठ अच्छी तरह से स्टीम हो चुके हैं, पक चुके हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें ठंडा कर लेना है और इन्हें हमें निकालना है। तो मैंने उसके लिए यहाँ एक चाकू लिया है। तो हमें इसे इन्हें चाकू या चम्मच से निकालना है। तो ये देखिए, तो आप इन्हें मिनी इडली भी कह सकते हो। तो यहाँ मैंने इसकी छोटे छोटे थालीपीठ बना लिए हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें तड़का देना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे बर्तन रख दिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें दो चम्मच तेल डालना है।
फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर हमें इसमें आठ कड़ी पत्ता डालने हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें पाव चम्मच हींग डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसका हमें तड़का बना लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें मूंग और चावल के छोटे छोटे थालीपीठ डालने हैं। फिर हमें इसमें दो चम्मच नींबू का जूस डालना है। फिर आखिर में हमें इसमें आधा कप बारीक कट किए हुए हरी धनिया डालनी है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो इन सारे पीसेस को ये तड़का अच्छी तरह से लगना चाहिए। तो अभी ये तड़का अच्छी तरह से लग चुका है और ये रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसे सर्व करना है। तो आप इसे गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ या सिर्फ चाय के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो अभी यहाँ ये नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friend watching my video.